मुजफरपुर में एक्स मेयर समीर कुमार के हत्याकांड के बाद से मुजफरपुर सुलग उठा है मुजफरपुर में हर तरफ सड़क जान देखने को मिल रहा है आपको बता दे कि कई शात्र संगठन सडकों पर उतर करके हत्यारों की गिरफतारी के लिए हंगामा कर रहे हैं बवाल काट रहे हैं आपको बता दे कि बिहार के मुझफफरपुर जिले में एक्समेयर हत्याकांड का गुच सा बावाल बन करके फूटा है आज 24 सितंबर सोमवार को मुझफफरपुर में जवरदस्थ हंगामा हो रहा है सडकों को जान किया गया है पेट्रॉल पॉंप्स भी बंद करा दिये गया है मिल रही जानकारी के मुताबिक कई छातर संगठन जो हैं वो सडक पर उतरा हैं आगजनी की जा रही है लोगों को खासा दिक्कत हो रहा है इस तरह के प्रदर्शन से जो जानकारी मिल रही है मुजफ़रपूर से जानकारी निकल करके सामने आ रही है उसके मताबिक कई छातर संगठन अब पुरु मेयर समीर कुमार की हत्याकांड में जाच और हत्यारों की गिरफतारी की मांग कर रहे हैं भारी गुस्सा है लोगों में इन तरह के परदर्शनों की वज़े से मुझफरपुर में सटकों पर जाम लगा हुआ है पबलिक काफी परशान है आपको बता दे कि मुझ सितंबर के शाम को अपराधियों ने दो बाइक सवार अपराधियों ने मुझफरपुर के पुरु मेयर समीर कुमार की एके 47 से गोलियां मार कर उनकी हत्या कर दी थी 20 सड़क पे इस वारदात को अंजाम दिया गया था CCTV फोटेज जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं उसमें आपको साफ साफ दिखाई दे रहा हो कि दो बाइक सवार हत्यारे आते हैं सड़क पर वेट करते हैं जब समीर कुमार की गाड़ी वहां से गुजरती है तो इसी मौके का फायदा उठा करके वो आगे और पीछे से दोनों तरफ से के फुट सेवन से गाड़ी पर फायर करते हैं इतनी गोलिया बरसाई जाती हैं कि समीर कुमार और उनका ड्राइबर मौके पर ही दम तोड़ देते हैं फिलहाल हत्यारों की गिरफतारी को ले करके मुजफरपूर में काफी हंगामा हो रहा है छातर संगठ लगे हैं वो सुराग आज मीडिया में भी सामने आ गए CCTV फोटेज जो है वो हत्यारों की CCTV फोटेज जो की पुर मेर समीर कुमार की हत्यकान में शामिल थे वो अब सब के सामने आ चुट तो कुल मिलाकर के मुजफरपूर में अब बवाल हो रहा है हत्यारों की गिरफतारी जल्द गिरफतारी के लिए कई छातर संगेठन और लोग सड़क पर उतर आए हैं हंगामा किया जा रहा है क्या कुछ इस मामले में अपडेट होता है इसके आगे देश दुनिया की तमाम खबरों के साथ साथ बिहार की खबरों के लिए सबसे पहले आपको अपडेट देग यूटिब चैनल पर जाए हमारे उसको सबस्क्राइब करिए इसके साथ हमारे फेजुक पेश को भी जरूर लाइक करें